हेलो दोस्तों गूड इबनिंग जैसु जहार नमस्कार सश्रे कलादाब और मैं आपको प्यारी सीबा और आपको मेरे यूटुचन पर बहुत सा स्वाहत है दोस्तों और अभी है साम का टाइम तो मैं अभी जार यूट डीनेर बनाऊंगे अभी से दाल बना के रख देती हू मैं दाल को अच्छा से दो दी हूँ और इसको भी थोड़ा पानी देके भीगव देंगे भीगा देने के बाद थोड़ा अधा गंटा छोड़ देंगे ताकि आराम से थोड़ा भीग जाएगा ऐसे हमनों का ग्यास से खर्चा बहुत काम होगा क्योंकि तुरंत बनाने से य दाल बनाने के लिए में दो हरा मिर्ची और दो लशुन और एक प्यास काट करके रख दी हूँ और यहां पर है पांच फुटन और ग्यास पर में हाट पर बैठा दी गुकर यह गरम हो रहा है और यहां पर मैं थोड़ा सा करी पत्ता लेकर आ गई हमने उसका कुकर गरम हो गया आभी हम लोग इसमें देदेंगे सिर्षो का तेल और यहां पर देखिए दाल को मैं अच्छा पर दिगा दी थी और यह है यह जल्दी पक जाए गया आप लोग वेसे बनाइए दाल को भीगा के तो घ्यास खर्चा जादा नहीं होगा बच्चत होगा ग्यास गरम हो गया हम लोग का तेल आभी हम लोग देदेंगे पांच पुटन उसके बाद थोड़ा सा दे देंगे करी पत्ता इसके बाद दे करने हम डॉल्टन उसस पेड़ें इस जाहिए है है को सुटम गल्हें देए ने तुन क करते। प्यास मिर्चे रसून उस भीए हो गया है । आज शों आज ने दाल दे देंगे इस में आज टमाटर नहीं डालेंगे यसाहीव बनाएंगे और दाल दे देंगे haven अभी इसका तरफ कर थोड़ा निक्स कर देंगे अभी थोड़ा दर के बाद है नम्मा को हल्दी दे देंगे और अभी आमनों के आहपे नम्मा को हल्दी दे देंगे अभी हम लोग इसमे पानी दे देंगे अब जितना दाल दे हैं इसी का बेस पे पानी दे देज़ेगा पानी देदी में अच्छा से दिखिए मिक्स भी हो गया और अभी हमनों कुकर का ढखकर लगा देंगे दो सीटी में उतार दी जेगा और यहां पे भोजा बन रहा है भेंडी आलू और बर्बट्टी का भोजा मेरा दाल करेशिप दिखा ही रही हूं भेंडी आलू भोजा भी बन रहा है दोनों बन रहा है दाल और भोजा हमनों का भोजा भी अल्मोस्ट पक गया है अब करेंगे दोस्तों हमका दाल बन चुका है देखे बहुत अच्छा से बगे टमाटर के कितना अच्छा बन गया है जादा पतला नहीं है और जादा मोटा भी नहीं है आप लोग भी यह से दाल बनाई है और खाई यह बगर टमेटर के बहुत टेस्टी लगता है मैं कैसे बनाई बहुत सिंपल तरीका से आप लोग देख लिए हैं आप लोग जरू ट्राइ किए जे दोस्तो और यहां पर हम लोग का भोजा भी तयार हो गया देखिए कितना अच कर दो कि एफ देखिवरा के दोस्तो , बही है